इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Keflor Redimix Oral Suspension Banana एक एंटीबायोटिक दवा है जो बच्चों को वायुमार्ग और फेफड़ों के संक्रमण, यानी कि जैसे निमोनिया, कान, नाक और गले के संक्रमण, टॉन्सिलिटिस और मूत्रपथ के संक्रमण जैसे जीवाणु संक्रमण की एक विस्तृत श्रृंखला के इलाज के लिए दी जाती है। यह संक्रमण पैदा करने वाले जीवाणुओं को गुणा करने से रोककर उनके विकास को रोकता है। यह दवा नियमित खुराक के तीन से पाँच दिनों के भीतर लाभ दिखाना शुरू कर देती है। हालांकि आपको दवा का पूरा कोर्स पूरा करना चाहिए और इसे कभी भी अपने आप से अचानक बंद नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे आपके बच्चे की स्थिति खराब हो सकती है या संक्रमण की पुनरावृत्ति हो सकती है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। इसे मापने वाले कप से नापें और मुंह से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। Keflor Redimix Oral Suspension केला भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Keflor Redimix Oral Suspension केला एक एंटीबायोटिक है। यह बैक्टीरिया के जीवित रहने के लिए आवश्यक जीवाणु सुरक्षा कवच यानी कि कोशिका दीवार को बनने से रोकता है। ऐसा करने से यह दवा संक्रमण पैदा करने वाले बैक्टीरिया को और बढ़ने से रोकती है और आगे के इलाज के लिए प्रतिरोध पैदा किए बिना संक्रमण को फैलने से रोकती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।